इस तरह के कीड़े होते हैं तो इन कीड़ों से जो है मच्छी पकड़े जाते हैं असलाम आलेकुम गाइस वेल्कम बैक तो नुव बुलाग गाइस कैसे हो मैं उमीद करता हूँ कि आप सब खेरियस से होंगे तो आज की ये वीडियो बहुत स्पेसल होने वाली है क्यूंकि हम जा रहे हैं नति और वहां पर जाकर मच्छी पकड़ेंगे तो मच्छी पकड़ने के लिए जो कीड़े होते हैं वो यहां पर बच्चे लोग निकाल रहे हैं देखें कैसे निकाल रहे हैं इस तरह के कीड़े होते हैं तो इन कीड़ों से जो है मच्छी पकड़े जाते हैं तो आपको मैं दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर मच्छी किस तरह पकड़ा जाता है तो आप इस वीडियो में बने रहे हैं तो देखें यहां पर इतना सारा जमीन खोदने के बाद इतन तो यहां पर किले कितने मोजूद हैं और हम इन कीडों से मच्छी यह पकड़ेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे मच्छी यह पकड़ जाते हैं और इन कीडों को गल में कैसे डाला जाता है तो इस व्रीयों में देखने को मिलेगा तो इस व्रीयों में आप बुरें रहें तो हमारे साथ में इरफान भई इनका नाम है इरफान और वहां पर देखें आशीड भई हैं हम तीनों जा रहे हैं देखिये गाइज बाहिल कैसे हैं देखिये और हमार साथ में अरे यकुब भई आए वह आए आपके अपना टाइम आएगा अपना टाइम आएगा टीशेट डालें और वह भी मर साथ में आएंगे अपना आएगा टीशेट आएगा टीशेट आएगा तो गाइस अभी देखें हम यहां पर आये हैं यहां पर एक गर मोजूद है तो बादू में है नदी तो वहां पर देख रहे हैं वहां पर नदी है तो हम वहीं पर जाएंगे दो मिन्ट का रास्ता है अभी यहां पर हम गाड़ी लगाएंगे गाइस अभी हम यहां पर लगाए हैं देखें और दो साथी आ रहे हैं तो आपको मैं दिखाऊंगा देखें आप देख सकते हैं यहां पूरा यह जो है यह घांस है आजू-बाजू में जो है घांस यहां पर लगाया गया है क्या पर्ला है? पगी के लाँ आपकी करत का चाए इडाए एडा है कि यहां पर हैं वो कीड़े मखोडे इसी से हम अच्छी पकड़ेंगे और यहां पर जो है यह है अगर आपको यह विडियो पसंद आये लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करें कैसे Eco अदर कीड़े को डाल रहा इस तरह कीडे को गल के अंदर डाला जाता है इसके बाद इसको पाने में प्यका जाता है तो अभी इर्फान कैसे प्यकता है देखो इनको पैचानों यह है इर्फान इसके अभी मच्छी मिल गई है देखें कैसा थर पड़ रहे है निचे तीचे शोड़ दीचे शोड़ इसके अभी एक मिली है तो फिर इंशाला और एक डालेंगे और पकड़ेंगे अग्याइज अभी एक मिली है मच्छी अभी तक जो है मच्छी मिलने को तयार नहीं है लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे कि देखेंगे कर तक क और एक मच्छी मिल जाबे और हम घर को चले जाएंगे तो देखते हैं अभी वक्त है अभी चार बज रहे हैं तो देखते हैं इंशालला फिर एक मिलेगी तो हम लेकर जाएंगे पानी कितना नस्दीक है तो यह है नदी का पानी तो वहाँ पर भी पकड़ रहे हैं उनको अभी तक मच्ची नहीं मिली है लेकिन मुझे अल्ला का शुक्र है कि एक मच्ची मिल गई है एक आदा कीजी मच्ची होगी वो तो कोशिश कर रहा हूँ कि और एक मच्ची मिल जाए ताकि एक किलो हो जाए और आने का फाइदा भी हो जाए तो वही कोशिश कर रहा हूँ पकड़ने की तो अभी तक कोई मच्ची मिल नहीं रही है तो एक मच्ची तो माशालला मिल गई है आपकी दूआ की बरकत से तो ये है वो नदी किष्णा नदी आप देख रहे हैं मैं फिलाल अभी जो जहां बैटा हूँ इस गाउं का नाम है हुलोगबाड तो मैं यहाँ महमान के घर आया था तो उनी के साथ मैं मच्ची पकडने के लिए आया हूँ क्यूंके मैं जिस जगे पर बैटा हूँ यह हमारे ही महमान का यह जगा है यjang जंगल है तो उसी खेत में मैं बैटा हूँ तो वहां पर देखें लड़के लोग वहां पर भी पकड रहे हैं उनको भी तक एक मच्य नहीं मिली है लेकिन फिर भी आप कोशिश करें कि मच्ची पकडने की कोशिश करें आपको पता चलेगा कि कितनी महनत होती है लेकिन 3-4 गल हम 나धी के अंदर फेके थे फिर भी जो है महनस से एक मच्ची मिली है तो फिर भी लाध का शुकर है तो माशाला मच्ची तो आदा कीजी मच्ची है हम इसको लेकर जाएंगे घर तो फिर देखेंगे इंशाला कभी मौका मिलेगा तो फिर मची पकड़ने के लिए आएंगे आपको ये वीडियो कई से लेगी कमेंट में जरूर बताईएगा वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अच्छी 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 आज की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं फिर मिलते हैं एक नए वुलाग में तब तक के लिए दूआ की दर्खास वस्सलाम आलेकूम और रह्मत लाही वबरकातो लाइ